हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? मेरा नाम जगदीप है और मैं पिछले 18 सालों से इकोनॉमिक्स पढ़ा रही हूँ और मैंने कई सारे बोर्ड्स के बच्चों को पढ़ाया है, इसीलिए मुझे तकरीबन हर एक बोर्ड के क्वेश्चन पेपर और आंसरिंग टेक्निक्स के बारे में जानकारी है। बच्चों, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि इस साल आपको मेरे चैनल पर कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर नोट्स और क्विजेज मिलेंगे। ठीक, तो बच्चों चलते हैं क्लास में। हमारे पिछले वीडियो लेक्चर में हमने बात की थी कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की विथ वन कमोडिटी। ठीक है, इस वीडियो में हम बात करेंगे the law of equi marginal utility की। ठीक है, लॉ के बारे में पढ़ने से पहले थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन कि ये क्या है। तो ये जो लॉ है ये गोसेन ने दिया था और इसीलिए इसे गोसेन्स सेकेंड लॉ बोलते हैं। गोसेन का फर्स्ट लॉ कौन सा था कमेंट में बताइएगा। ठीक, उसके बाद प्रोफेसर मार्शल ने इस लॉ पे काम किया और इसे नाम दिया Equi Marginal Utility. ठीक है, अब पिछले लॉ में जो हमने बात की थी वो थी कि कंज्यूमर जो है एक ही कमोडिटी कंज्यूम कर रहा है और उसी में वो इक्विलिब्रियम अटेन कर रहा है, है ना। बट ये रियल वर्ल्ड सिनेरियो नहीं है। रियल वर्ल्ड में तो हम सभी बहुत सारे कमोडिटीज़ कंज्यूम करते हैं, तो उस कंडीशन में हम अपनी मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन लेवल को कैसे डिटरमाइन करेंगे, ये सारी चीज़ें हम Equi Marginal Utility का जो लॉ है इसमें पढ़ते हैं। ठीक है, तो हम अज्यूम करेंगे कि भाई जो कंज्यूमर है उसके, उसकी जो स्पेंडिंग है वो दो कमोडिटीज़ पे वो स्पेंड कर रहा है, एक कमोडिटी एक्स और एक कमोडिटी वाई। ठीक है, तो अब ये लॉ जो है वो क्या कहता है कि कंज्यूमर गेट्स मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन कब, when the ratios of marginal utility of two commodities and their respective prices are equal and marginal utility falls as consumption increases. इसका मतलब क्या है कि जब consumer equilibrium में होगा तो उस समय उन दोनों कमोडिटीज़ का रेशो किस चीज़ का, उनसे मिलने वाली मार्जिनल यूटिलिटी और उनकी प्राइसेस का जो रेशो है वो इक्वल रहेगा दोनों कमोडिटीज़ का, और मार्जिनल यूटिलिटी जैसे हमने डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी में पढ़ा था, मार्जिनल यूटिलिटी विल फॉल, कम होगा कब, जैसे जैसे कंजम्पशन बढ़ेगी। ठीक, तो टेक्निकली यहाँ पे दो कंडीशंस बन के आ गए हैं। कौन से कंडीशंस? कंडीशन वन कि भाई जो रेशो है मार्जिनल यूटिलिटी और प्राइस का दोनों कमोडिटीज़ का सेम रहेगा, और दूसरी कंडीशन कि भाई मार्जिनल यूटिलिटी गिरेगा जैसे जैसे ये कंज्यूमर कंजम्पशन इंक्रीज करता है या बढ़ाता है। अब जब हम बात करते हैं एजम्पशंस की, तो जो एजम्पशंस हमने consumer equilibrium with single commodity में पढ़ा था वही सारे एजम्पशंस इस सेगमेंट में भी एप्लीकेबल है, ठीक है। इसीलिए मैंने दोबारा से नहीं लिखा है। अगर आप देखना चाहो तो consumer equilibrium with single commodity वाला वीडियो एक बार चेक कर लेना, वहाँ मैंने जो एजम्पशंस हैं वो एक्सप्लेन किए, ठीक। अब इसको न्यूमेरिकली हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं इस लॉ को। तो न्यूमेरिकली हमारे पास पहले क्या चीज़ें हैं, हमारे पास गिवन कुछ चीज़ें हैं। कंज्यूमर की इनकम है जो कि फाइव डॉलर्स की है, कमोडिटी एक्स की प्राइस वन डॉलर है और कमोडिटी वाई की प्राइस भी वन डॉलर है, ठीक है। तो ये हमारी सिचुएशन है। अब यहाँ पे ये टेबल हमने एक बनाया जो Marginal Utility बता रहा है दोनों कमोडिटीज़ की, कमोडिटी एक्स और कमोडिटी वाई, ठीक। कंज्यूमर के पास कितने पैसे हैं, फाइव डॉलर्स। तो यहाँ हमने यूनिट्स ऑफ मनी लिख लिया। तो जब पहला डॉलर है, कंज्यूमर सबसे ज़्यादा यूटिलिटी उसे जहाँ मिल रही है वहाँ खर्चा करेगा, है ना, रैशनल है कंज्यूमर। तो कंज्यूमर कहाँ खर्चा करेगा, यहाँ पे कमोडिटी एक्स में फर्स्ट यूनिट बीस यूटिल्स का Marginal Utility प्रोवाइड कर रहा है, ठीक। तो कंज्यूमर ने यहाँ पे फर्स्ट जो हमारा यूनिट है पैसे का, यानी कि एक डॉलर यहाँ पे खर्चा कर दिया। अब सेकेंड डॉलर ये कंज्यूमर कहाँ खर्चा करेगा, सबसे ज़्यादा यूटिलिटी अब इसे कहाँ मिल रही है, गुड वाई पे मिल रही है सिक्सटीन यूटिल्स के साथ। तो ये गुड वाई जो है सेकेंड डॉलर वो यहाँ खर्चा करेगा। अब थर्ड डॉलर वो कहाँ खर्चा करता है, second unit of commodity X, क्योंकि अब यहाँ पे इसे सबसे ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिल रही है, यूटिलिटी मिल रही है कमोडिटी एक्स पे, ठीक। अब चौथा जो यूनिट है वो कंज्यूमर कहाँ खर्चा करेगा, अगर हम ध्यान दें तो ये भी हमें बारह यूटिल्स दे रहा है और ये भी हमें बारह यूटिल्स दे रहा है। तो कंज्यूमर चाहे तो फोर्थ यूनिट अपने पैसे का यानी कि चौथा डॉलर यहाँ पे खर्चा कर दे और पांचवा डॉलर यहाँ खर्चा कर दे, है ना, ऐसा कर सकता है। या फिर चौथा डॉलर जो है वो यहाँ खर्चा कर दे और पांचवा डॉलर यहाँ खर्चा कर दे। तो कंज्यूमर ने अपने पूरे इनकम खर्ची कर दी, पाँच डॉलर पूरे के पूरे स्पेंड कर दिए और उसने करीब करीब तीन यूनिट्स जो हैं कमोडिटी एक्स के लिए और दो यूनिट्स कमोडिटी वाई के लिए। अब यहाँ पे अगर हम थोड़ा सा और ध्यान दें तो कंज्यूमर के लास्ट टू यूनिट्स जो उसने खर्चे किए हैं अपने पैसों के, जो फोर्थ डॉलर है और फिफ्थ डॉलर है, वो एक ही यूटिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। बारह यूटिल्स की यूटिलिटी ये दोनों यूनिट्स जो हैं वो प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। और Marginal Utility जो है वो गिर भी रही है जैसे जैसे कंजम्पशन बढ़ रही है। तो हमारी दोनों कंडीशंस यहाँ पे फुलफिल हो गई हैं, अटेन हो गई हैं, ठीक है। अब हम ये देख लेते हैं कि इस पूरे पाँच डॉलर को खर्चा करने के बाद कंज्यूमर को टोटल सेटिस्फैक्शन कितने की मिल रही है, है ना। सो टोटल यूटिलिटी जो है वो है कंज्यूमर के लिए गुड एक्स से ट्वेंटी प्लस फोर्टीन प्लस ट्वेल्व और गुड वाई से 16 प्लस 12 और कमोडिटी वाई से 28, यानी कि टोटल यूटिलिटी जो है वो 74 यूटिल्स की मिली है, ठीक है। सो ये वो सिचुएशन है जो ये दिखा रही है कि यहाँ पे कंज्यूमर ने जो है अपनी पूरी इनकम भी स्पेंड कर ली और कमोडिटी एक्स के कितने यूनिट्स लिए हैं, 3 यूनिट्स, और कमोडिटी वाई के 2 यूनिट्स। अब अगर कंज्यूमर इन टोटल 5 यूनिट्स के बजाय सिर्फ 4 यूनिट्स ले, मान लो ये थर्ड यूनिट वाला जो 12 यूटिल्स का सेटिस्फैक्शन है ये कंज्यूमर नहीं ले रहा, ठीक है, तो उससे कंज्यूमर अपनी जो इनकम है वो कंज्यूम नहीं कर रहा और प्लस उसकी यूटिलिटी 46 के बजाय 34 पे रह जाती है, है ना। तो मान लो अगर ये 12 वाली जो यूटिलिटी है ये इसने अमाउंट कमोडिटी का कंज्यूम नहीं किया है, कैंसल्ड है वो, तो यूटिलिटी कितनी रह जाती है, 34, और वाई से मिलने वाली जो यूटिलिटी है वो 28 की 28 है। तो इन भाई साहब की यूटिलिटी कम होकर के 62 यूटिल्स रह जाती है, है ना, एंड 74 से 62 छोटा है। दैट मीन्स ये कंज्यूमर अभी भी सेटिस्फाइड नहीं होगा, प्लस इसके पास एक डॉलर अभी भी पेंडिंग होगा, बैलेंस। कोई भी रैशनल कंज्यूमर अगर उसके पास पैसे हैं तो वो और खर्चा करेगा, तो ये 12 यूटिल्स वाली जो हैप्पीनेस है उससे वो अटेन करेगा और उसकी जो टोटल यूटिलिटी है, जो मैक्सिमम यूटिलिटी उसे इन दो कमोडिटीज़ से मिल रही है, वो होगी 74 यूटिल्स। अब इसे एल्जेब्रिकली हम कैसे लिखेंगे? Marginal utility of X over price of X is equal to marginal utility of Y over price of Y. So हमारा जो लास्ट सेगमेंट था दोनों में वो था 12 यूटिल्स का और दोनों की प्राइस थी 1, तो ये जो है हमारा इक्विलिब्रियम अटेन हो गया। आई होप बच्चों आपको ये सब समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो दोबारा से एक बार इस वीडियो को चेकआउट कर लें, ठीक। इस वीडियो को कंक्लूड करने से पहले ये बता दूं कि यहाँ से जो है अब शुरुआत होती है हमारी ऑर्डिनल मेजरमेंट ऑफ यूटिलिटी की। ऑर्डिनल मेजरमेंट में हम कौन सा कॉन्सेप्ट यूज़ करते हैं, अगर आपको पता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye now, take care.